Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम सूट की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो ये मैंने सूट का कपड़ा लिया है। तो अभी हम इसको सबसे पहले ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पर ये फ्रंट का पार्ट है और ये बैक का पार्ट है जो प्लेन है। तो यहाँ पर दोनों पार्ट्स अटैच है। तो यहाँ पे जो सिलाई लगी है वो हम निकाल लेंगे और दोनों पार्ट्स को सेपरेट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने दोनों पार्ट्स को सेपरेट कर लिया है। अभी बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और ये जो फ्रंट वाला पार्ट है इसको हम सेंटर से फोल्ड करेंगे। तो ये जो डिज़ाइन है इसी इसी के हिसाब से हम इसको बराबर सेंटर में फोल्ड करते हुए रखेंगे। अब यहाँ पर जो नेक डीप है ये हमारा फाइव इंच का है। तो ऊपर की तरफ जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट करके इसको बराबर कर लेना है। तो यहाँ पर हम स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे और इसको बराबर लेवल में कर लेंगे। उसके बाद देखिए हमें फ्रंट पार्ट को साइड में रखना है और बैक पार्ट के फैब्रिक को लेना है और इसको हमें डबल फोल्ड करके रखना है। तो पूरा फोल्ड नहीं करना है, थोड़ा ही फोल्ड करना है। तो ये जो टू फोल्ड है ये हमें इलेवन इंच का करना है। जितना हिप का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है plus two inch margin add करना है। तो इस हिसाब से ये हमने इलेवन इंच का कर लिया है यहीं तक। तो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक वेस्ट नहीं होगा। अभी फ्रंट वाला पार्ट हम इसके ऊपर रख देंगे। तो फोल्ड करते हुए रखना है दोनों पार्ट्स को। अभी हम मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। यहीं से हम आर्मोल लेंगे। तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है। तो मैं ले रही हूँ इलेवन इंच। अभी हम शोल्डर से कमर की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ फोर्टीन इंच और हिप की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ ट्वेंटी इंच। अभी जहाँ पर कमर लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर कमर का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ नाइन पॉइंट फाइव इंच। अभी जहाँ पर हमने हिप लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हमें हिप का fourth part plus two inch margin लेना है तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ इलेवन इंच। इन तीनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे।
अभी यहाँ नीचे की तरफ हम स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे, तो नीचे तक हमारा स्ट्रेट ही रहेगा। उसके बाद हम आर्म होल ड्रा करेंगे, तो इस लाइन का हाफ लेना है और यहाँ से बैक का आर्म होल ड्रा करना है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्म होल भी ड्रा कर लेना है। अभी यहाँ पर नेक की कटिंग हम नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर नेक में डिज़ाइन है, तो नेक हम अलग-अलग कट करेंगे फ्रंट और बैक का। तो सबसे पहले हम बैक आर्म होल से कट करेंगे। तो हमने कट कर लिया है। अभी ये जो हिप का पॉइंट है यहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे, यहाँ से हमारा स्लिट रहेगा। तो ये जो साइड में बचा हुआ कपड़ा है इसमें से हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो ये फ्रंट का पार्ट है और ये बैक का पार्ट है। तो अभी बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर लेंगे। तो हमने फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर ली है। अभी हमें फ्रंट पार्ट को साइड में रखना है। तो नेक की कटिंग हमें अभी नहीं करनी है फ्रंट पार्ट के। तो अभी हम बैक का पार्ट लेंगे और बैक नेक की कटिंग करेंगे। तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ 2.75 इंच, तो ये 3 इंच का बन जाएगा। और नेक डीप मैं ले रही हूँ 4 इंच। उसके बाद हम राउंड शेप ड्रॉ करेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। अभी हमने एक फैब्रिक का पीस लिया है, इसको हमें फोल्ड करके इसके नीचे रखना है। फोल्ड साइड के ऊपर हमें फोल्ड साइड ही रखनी है और नेक के शेप में इसकी कटिंग कर लेनी है। और अभी यहाँ पर हम डेढ़ इंच तक का मार्जिन रखेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने नेक के लिए स्ट्रिप कट कर ली है। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो हमने फैब्रिक को डबल में रखा है। अभी हम इसको फोर फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से उठाकर हम फोल्ड कर लेंगे। तो ये हो गया हमारा फोर फोल्ड। और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो हमने 9.5 इंच के ली है। जितना आपका आर्म होल है उससे आपको 3 इंच ज़्यादा लेना है। और स्लीव्स की लेंथ हमने ली है 15 इंच। अभी यहाँ पे जो ओपन साइड है यहाँ से हम 3 इंच पे मार्क करेंगे और स्लीव्स का शेप ड्रॉ करेंगे। अभी यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ 6.5 इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे।
और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी यहाँ पर हमें एक छोटा सा कट लगाना है। अभी हम स्लीव्स को ओपन करके रखेंगे। यहाँ पर दोनों स्लीव्स की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद ही हमें फ्रंट का आर्म होल ड्रा करना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हमने दोनों साइड की स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी हम stitching करेंगे तो हमने फ्रंट का पार्ट लिया है। सबसे पहले हम इसको ओपन करके रखेंगे। अभी यहाँ पे जो नेक है यहाँ से हम पाव इंच तक का मार्जिन छोड़ेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे। तो यहाँ से हम मार्क कर लेंगे। अब इसकी कटिंग कर लेंगे। अभी ये हमने एक फैब्रिक का पीस लिया है, इसे हमें इसके नीचे रखना है और इसे भी हम इसी शेप में कट कर लेंगे। तो यहाँ पर डिज़ाइन है, इसके लिए हम इसको ओपन करते हुए कट कर रहे हैं। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी यहाँ पर हम डेढ़ इंच तक का मार्जिन रखेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे। तो ये स्ट्रिप हमने कट कर ली है। अब इस स्ट्रिप को इसके ऊपर रखना है और पाव इंच के डिस्टेंस से हम स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम पिंस लगा लेंगे जिससे कि ये हिले ना। तो हमने इसे स्टिच कर लिया है। अभी यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे और इसे हम अंदर की तरफ फोल्ड करके टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो हमने टॉप स्टिच लगा लिया है। बाद में इस स्ट्रिप को हम फोल्ड करते हुए हैंड स्टिच करेंगे। तो ये फ्रंट नेक रेडी है। अभी बैक नेक बनाएंगे तो बैक नेक के लिए हमने स्ट्रिप कट कर ली थी, इसी को हम इसके ऊपर रखेंगे और स्टिच करेंगे। उसके बाद इस स्ट्रिप को हम अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और इसी तरह से हम बैक का नेक भी रेडी कर लेंगे। तो हमने बैक नेक रेडी कर लिया है। अभी फ्रंट का पार्ट हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। तो हमने शोल्डर्स को अटैच कर लिया है। अभी स्लीव्स को अटैच करना है। तो स्लीव्स की जो फ्रंट साइड है वो हमें फ्रंट साइड से मिलानी है। उसके बाद स्लीव्स को इसके ऊपर उल्टा रखना है और स्टिच करना है। इसी तरह से दोनों स्लीव्स हम स्टिच करेंगे और स्लीव्स के बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे। तो हमने दोनों साइड में स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अब इसको उल्टा करेंगे फिटिंग के लिए।
तो यहाँ पर स्लीव से हिप तक हम फिटिंग कर लेंगे और उसके बाद हमारा स्लिट रहेगा। तो यहाँ पर हम डबल फोल्ड करके चाक बना लेंगे दोनों साइड में और जो बैक का पार्ट है सिर्फ हमें उसी को डबल फोल्ड करना है।